सीतापुर में ठाना गेट पर एक शब का नाले में पड़े होने का मामला सामने आया है तकरीवन 20 गंटे जर्दीक समय से नाले में पड़े सब की भनक पुलिस को भी नहीं लगी और ना ही स्थानी लोगों का उस पर ध्यान गया आज शाम जब शब पानी में फूलने के बाद उतराता मिला तो पुलिस के हाथ पाँ फूल गए पुलिस ने इस्थानी लोगों की मदद से शब को बहार निकाल कर पोस्ट मार्टम के लिए भेद दिया है पुलिस का कहना है कि मरतक व्यक्ती सराभी प्रवत्तिका था यूबक की मौत के बाद इस्थानी पुलिस महक्वे के होस फाक्ता हो गए है घटना सदना थाना चेतरी लाके की है यहां आज शाम एक अधेड वेक्ती का शब नाले में बरामन होने से हड़कम मच गया मिली जानकारी के मताविक यहां के ग्राम कुसाली निवासी सुरेस बर्मा पुत्र माया राम उम्र 45 बर्ज सराभ का आदी था आज साम जब इस्थानी लोग थाने के पास से गुजर रहते तो शब को नाले में उतराता देखकर उनके होस फाक्ते हो गए और मामले की जानकारी सामने के थाने पुलिस कर्मियों को दी घटना की जानकारी पाकर मौके पर पहुची पुलिस ने शब को नाले से निकलवाकर पोस्मार्टम के लिए भेद दिया है इस्पेक्टर सदना फते सिंग का कहना है कि नसे की हालत में पैर फिसलने से मौत की आसंग का व्यक्त की जा रही है पुलिस का ये भी कहना है कि मरतक के परिजान किसी प्रकार की कारिवाही नहीं चाहते हैं ब्यूरो रिपोर्ट सीता पुरवाई नियूज ब्यूरो